चलिए जानते हैं कि बॉलिवुड की कौन सी एक्ट्रिस थी पहली सूपरस्टार सारा अलिखान और कार्टिकारियन को मुंबई एरपोर्ट पर एक साथ स्पॉर्ट किया गया बॉलिवुड की पहली सूपरस्टार और ब्यूटि क्वीन के नाम से फेमस नसीम बानो अक्ट्रिस सायरा बानो की मा थी नसीम बानो का जर्ण 4 जुलाई 1916 को हुआ था नसीम बानो की परवरिश थार्ट बाट से की गई थी वो स्कूल पालकी से जाया करती थी नसीम एक बार अपनी मा के साथ एक फिल्म की शूटिंग पर पहुँची और वहाँ जाकर उन्होंने ये ठान लिया कि एक दिन वो भी एक्ट्रिस बनेंगी नसीम इतनी सुन्दर थी कि उन्हें नकाप के अंदर ही रखा जाता था जब एक बार वो अपनी मा के साथ स्टूडियो गई तो डिरेक्टर ने उन्हें देखते ही उन्हें फिल्म में काम करने का ओफर दे डाला तब नसीम बानों की मा ने ये कहकर टाल दिया कि ये अभी पच्ची है एक डिरेक्टर ने अपनी फिल्म खून का खून के लिए नसीम बानों के पास गए और प्रस्ताव उनके सामने रखा इस बार भी उनकी मा ने काम करने से मना कर दिया पर इस बार तो नसीम ने फिल्मों में काम करने की ठान दी थी और उन्होंने घर पर भूख हरताल कर डाला तब जाकर उन्हें फिल्मों में काम करने का मौका मिला नसीम बानों ने वैसे तो कई फिल्मों में काम किया है पर उन्हें शोहरत नूर जहां के निभाए किरदार से मिली 18 जून 2002 में नसीम बानों ने आखरी सांस ली झाल झाल